प्रदेश का शिक्षा महकमा गरीब और आदिवासी अंचल के लोगों के लिए सरल और सुगम शिक्षा व्यवस्था उपलब्ध कराने के दावा कितने भी कर ले, लेकिन आजादी के 7 दशक के बाद भी कई जगहों के हालात जस के तस हैं। तस्वीरें दिखाएंगे एक सरकारी विद्यालय की, जिसकी स्वीकृति मिले तो 5 साल का वक्त बीत गया, लेकिन आज भी उधार के 2 कमरे पर यह चलता है स्कूल। बच्चे आज भी पूछ रहे हैं कि आखिर उनका स्कूल है कहां।
उदयपुर जिले की खेरवाड़ा विधानसभा क्षेत्र के घोड़ी पंचायत में बना राजकीय प्राथमिक विद्यालय ऐसा है जहां बच्चे विद्यालय के भवन में नहीं बल्कि एक शख्स के घर के आंगन में बैठकर पढ़ते हैं। ये सब खुशी से नहीं बल्कि इनकी मजबूरी है। गांव से अन्य स्कूल दूर हैं, बच्चों के सामने इस तरह से पढ़ना मजबूरी है। राजकीय प्राथमिक विद्यालय साल 2013 में स्वीकृत हुआ था, लेकिन तब विद्यालय के पास अपना भवन ना होने की वजह से गांव के एक शख्स ने अपने मकान के दो कमरे दे दिए। लेकिन आज करीब 5 साल के बाद भी बच्चे इन्हीं दो कमरों में बैठकर पढ़ते हैं। आज तक यहां स्कूल के लिए सरकारी भवन का निर्माण तक नहीं हो पाया।
हमारे यहाँ बॉर्डर पर डूंगरपुर नज़दीक पड़ता है ना, हमारे आने जाने की कोई सड़क है। सड़क सैंक्शन हुई थी, एमएलए साहब द्वारा सड़क को निरस्त कर रेलड़ा फला की गई, जबकि रेलड़ा फला के अंदर स्कूल नहीं है।
यहां पढ़ने वाले बच्चों को किसी तरह की सुविधा तक नहीं मिल रही। छात्रों को खुले में बैठकर पढ़ाई करनी पड़ती है।
बिना किसी इमारत के स्कूल में पढ़ने के लिए मजबूर हो गए हैं। उनको ना ही कोई खाने की व्यवस्था है, ना ही कोई पढ़ने की व्यवस्था है। उनको गाय भैंसों और बकरियों के साथ खाना और खेलना पड़ रहा है।
घोड़ी पंचायत के इस विद्यालय में मौजूदा वक्त में पहली से पांचवीं तक कुल 48 छात्रों का नामांकन है। विद्यालय में महज एक अध्यापिका प्रतिनियुक्ति के तौर पर कार्यरत हैं। विद्यालय विकास समिति के अध्यक्ष भीमा भाई बताते हैं कि साल 2013 में स्वीकृति के बाद से ग्रामीण कई बार शिक्षा अधिकारी को इन हालातों के बारे में बता चुके हैं, लेकिन अभी तक हुआ कुछ भी नहीं।
2013 में स्कूल स्वीकृति हुई है। इसमें वाला आज तक हमारी मांग पूरी सरकार ने मांग पूरी करी, हमारा क्वार्टर मकान नहीं बना है, भवन नहीं बना है।
सभी कक्षाओं के बच्चे एक आंगन में पढ़ाई करते हैं। पढ़ते हुए बच्चों के बीच कभी कभी भेड़ बकरियां भी क्लास लेने आ जाती हैं।
मेरा एक ही हाथ जोड़ से विनती है नेताओं से और अधिकारियों से, कम से कम अंदर के एरिया के अंदर एक एक विजिट होनी चाहिए और विजिट करे तो असली भारत का नक्शा प्रस्तुत हो सके।
प्रदेश सरकार आदिवासी ग्रामीण क्षेत्रों में किए गए विकास के कामों का बखान तो करती है, लेकिन विकास की असल तस्वीर जब ये उभरती है तो सवाल कई पैदा होते हैं। फिलहाल तो बच्चों को इंतजार है कि शायद कभी तो कोई उनकी सुध लेगा, या फिर ऐसे ही पढ़कर ये बच्चे अपने जीवन में सरकारी बदइंतजामी का दंश झेलते रहेंगे।
Dheeraj Rawal, Zee Media, Udaipur.